जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक बहाली से जुड़ी जो भी लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, तीसरे चरण के 26 पंचायत तीन प्रखंड नियोजन इकाई के जिले में चयन प्रक्रिया 21 इकाई के अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगा काउंसलिंग में मौका। 21 तक पाबंदी 17 से कैसे होगी काउंसलिंग। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, ये आज का अपडेट है जो कि मुजफ्फरपुर से अपडेट निकल के आ रही है। और एक अपडेट है जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ और आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि स्कूल कॉलेज जो है इक्कीस तक बंद कर दिया गया है। और यहाँ पर दोस्तों शिक्षा मंत्री का लगातार जो है इस पर स्टेटमेंट आता है, आया है कि जो है नियुक्ति प्रक्रिया पर किसी तरह का बाधित नहीं होगा, शेड्यूल के अनुसार जो है काउंसलिंग और नियुक्ति होगी। और यहाँ पर सर्टिफिकेट मिलान नहीं करने पर होगी कार्रवाई। तो इन दोनों अपडेट्स को हम लोग देखने वाले हैं बारीकी से। जो भी कैंडिडेट नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि बिहार शिक्षक बहाली से जुड़ी जो भी अपडेट आती है लगातार मैं आपके बीच लाने का प्रयास करता हूं। तीसरे चरण में लापरवाही, कांटी साहबगंज के कुछ पंचायत की रिक्ति जोड़ी पर मिलान नहीं, पहले आए आवेदन के आधार पर इन नियोजन इकाई में होगी काउंसलिंग। क्योंकि दोस्तों इस बार जो है लास्ट काउंसलिंग होने जा रहा है, तो आप लोग कोशिश करिए जिलावार की सब जगह काउंसलिंग हो, जहां पर रद्द हुआ है वहां पर काउंसलिंग किया जाए, क्योंकि चुनिंदा जगह जो है काउंसलिंग हो रहा है। इस बार जो है पूरे बिहार के चुनिंदा जगह में हो रहा है, तो आप लोग कोशिश कीजिए, क्योंकि बहुत सारे जो है नियोजन इकाई द्वारा पूर्णिया में जो है इकहत्तर नियोजन इकाई में जो है काउंसलिंग रद्द कर दिया गया है। तो उन अभ्यर्थियों को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं चार पाँच महीने बाद काउंसलिंग रद्द कर देना कहीं ना कहीं दोस्तों, मैं वो जो है पीडीएफ आप लोग के साथ शेयर करूंगा कुछ देर बाद। तो इस पूरे अपडेट को देखते हैं, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। यहाँ पर नगर परिषद समेत 21 नियोजन इकाई के अभ्यर्थियों को तीसरे चरण की काउंसलिंग में शामिल होने का मौका नहीं मिलेगा। कांटी साहबगंज के कुछ पंचायत की रिक्ति जोड़ी है तो कई मिलान अब तक बाकी बाकी किया गया। ऐसे में पहले आए आवेदन के आधार पर नियोजन में जो है काउंसलिंग होगी। जिले में तीसरे चरण की काउंसलिंग की तैयारी चल रही है, लेकिन अब तक नौ पंचायत नियोजन इकाई ने मेधा सूची ही नहीं दी। इन नियोजन इकाई में मेधा सूची नहीं मिलने के कारण पहले और दूसरे चरण की काउंसलिंग नहीं हो पाई थी। इसके साथ ही बारह नियोजन इकाई ऐसे हैं जिसका नगर पंचायत में मर्ज हुआ है, लेकिन यहाँ मेधा सूची रिक्त बनाने के लिए काउंसलिंग की अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। तीसरे चरण में 26 पंचायत नियोजन इकाई की काउंसलिंग होगी। नगर नगर नियोजन इकाई में होगी काउंसलिंग पर मेधा सूची की रिपोर्ट नहीं। डीपीओ स्थापना जमालुद्दीन ने बताया कि पहले और दूसरे चरण के बाद सिक्सटी फाइव यानी पैंसठ नियोजन इकाई जहां काउंसलिंग होनी है, इसमें पारू के कई नियोजन इकाई को हरी झंडी मिल गई है। तीसरे चरण में नौ पंचायत ऐसे हैं जहां कई बार जो है निर्देश देने के बाद जो है सूची नहीं आई। इसमें औराई के चार, मोतीपुर के दो, कटरा के एक, बंदरा के एक, गायघाट का एक नियोजन इकाई शामिल है। इन सभी पर पत्र गठित किया गया है। बारह पंचायत ऐसे हैं जो कि नगर पंचायत सम्मिलित किए गए हैं। यहाँ भी कोई कार्रवाई नहीं की गई, क्योंकि दोस्तों अगर नहीं किया जाता है तो उन अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ेगा जो जो है जिसका अभी तक जो है काउंसलिंग नहीं हुआ है। क्योंकि कहीं ना कहीं दोस्तों जो शेड्यूल जारी किया गया है कि 25 तारीख तक नियुक्ति पत्र दे देना है। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, कहा जा रहा है इक्कीस तक जो है पाबंदी लग गई है, तो 17 से कैसे होगी काउंसलिंग। छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तीसरे चरण की काउंसलिंग 17 से निर्धारित की गई है। यानी 17 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक अलग अलग नियोजन इकाई की काउंसलिंग की तिथि सरकार की ओर से निर्धारित की गई, लेकिन कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए इकतीस इक्कीस जनवरी तक पाबंदी है। डीपीओ अब्दुल अलाम अंसारी ने कहा कि 6 जनवरी के के दिशा निर्देश के आलोक में सभी शिक्षण संस्थान बंद करते हुए 50 प्रतिशत उपस्थिति साथ ही कार्यालय खोलने का आदेश मिला था। वर्तमान में पाबंदी जो है 21 जनवरी तक। ऐसे में काउंसलिंग को लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक से मार्गदर्शन मांगा गया है और डीओ ने कहा है कि इससे स्थल भी निर्धारित नहीं हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों जो रवि प्रकाश जो नई प्राइमरी डायरेक्टर बने हैं, दो दिन पहले ही जो है पदभार किया है, तो उनसे जो है मार्गदर्शन मांगा है। आप देख लीजिए आगे क्या कुछ अपडेट आता है, आप लोगों को मिल जाएगा, चैनल पर जुड़े रहना। सौ से अधिक रिक्त अभ्यर्थी पाँच हज़ार से अधिक। इन नियोजन इकाई में काउंसलिंग नहीं होने से सौ से अधिक रिक्त पर ग्रहण। इन नियोजन इकाई में कहीं पाँच तो कहीं दस रिक्त, वही अभ्यर्थी पाँच हज़ार से अधिक जिन्होंने आवेदन किया था। नियोजन इकाई लापरवाही का खामियाजा अभ्यर्थी भुगत रहे। स्थिति यह है कि यह बहाली की बात सारे पद पर नए सिरे से तैयार होंगे और ऐसे में इन अभ्यर्थियों का भविष्य दाव पर लगा हुआ है। डीपीओ स्थापना ने कहा, इन नियोजन इकाई पर कार्रवाई को लेकर विभाग को लिखा जा चुका है। मेधा सूची नियोजन इकाई को ही बनानी है, आगे विभाग दिशा निर्देश कार्रवाई करेगी। तीन प्रखंड नियोजन इकाई के लिए ही के लिए भी काउंसलिंग सत्रह जनवरी से होने वाली थर्ड चरण काउंसलिंग छब्बीस नियोजन इकाई के साथ तीन प्रखंड नियोजन इकाई भी शामिल है। डीपीओ स्थापना ने बताया कि भोचा, साहबगंज, सकरा प्रखंड नियोजन इकाई के लिए काउंसलिंग होगी। इसके साथ ही बंदरा प्रखंड नियोजन इकाई में अंग्रेजी विषय की काउंसलिंग होगी। और दोस्तों स्कूल कॉलेज जो है 21 तक बंद कर दिया गया है। अब काउंसलिंग से संबंधित कोई ऐसा अपडेट नहीं आया है कि काउंसलिंग नहीं होगा सत्रह से, कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं आया है। और लगातार दोस्तों शिक्षा मंत्री ये बात कहे हैं कि शिक्षा मंत्री लगातार कहा है कि शेड्यूल में कोई बदलाव नहीं होगा, चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र ससमय दिया जाएगा। ये दोस्तों मैं कल का रिपोर्ट है जो मैं आपको बता रहा हूँ, उससे पहले प्रभात खबर में भी जो स्टेटमेंट निकल के आया है।
और एक अपडेट दोस्तों निकल के आ रही है, देख लीजिए यहाँ पर सर्टिफिकेट मिलान नहीं करने पर होगी कार्रवाई, मांगा गया जवाब। चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र सत्यापन की रिपोर्ट नहीं देने पर सभी बीओ समेत जाँच के सदस्य कार्रवाई के घेरे में। पंद्रह दिन रिपोर्ट देनी थी, लेकिन दो माह बाद भी सभी सर्टिफिकेट का सत्यापन नहीं हो पाया। डीपीओ स्थापना ने सभी तीन दिनों के अंदर मांगा था जवाब। छठे चरण के चयनित अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र सत्यापन अब तक नहीं हो पाई है और इसको लेकर जिले के सोलह बीओ समेत जाँच के सदस्य सदस्य भी कार्रवाई के घेरे में है। डीपीओ स्थापना जमालुद्दीन ने शुक्रवार को इन सभी से जवाब मांगा है और इन्हें तीन दिन का अल्टीमेट दिया है। छठे चरण के शिक्षक नियोजन और द्वितीय चरण के काउंसलिंग अभ्यर्थियों के प्रमाण का सत्यापन अलग अलग जाँच टीम बनाई गई है। डीपीओ ने कहा कि तीसरे चरण काउंसलिंग सत्रह जनवरी से प्रस्तावित है और इसको लेकर चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र का सत्यापन गया घाट पारू के प्रखंड में भी चयनित अभ्यर्थियों का सत्यापन कराया जाना है। पच्चीस फरवरी को सभी चरण के अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र दिया जाना है, जिससे पूर्व प्रमाण पत्र का सत्यापन अनिवार्य है। इसके बावजूद भी जाँच की टीम कार्य में शिथिलता बढ़ती रही है। इसकी वजह है कि नियोजन की प्रक्रिया प्रभावित हो रही है। डीपीओ ने कहा कि तीन दिनों में इनका प्रमाण पत्र सत्यापन की रिपोर्ट मांगते हुए स्पष्टीकरण भी मांगा है। अगर अवधि में प्रमाण पत्र के सत्यापन संबंधित रिपोर्ट नहीं मिलती है तो इन पर कार्रवाई होगी। जाहिर सी बात है दोस्तों, क्योंकि अगर कार्रवाई नहीं होती है, क्योंकि सालों से, तीन सालों से अभ्यर्थी जो है परेशान है, बहुत सारे अभ्यर्थी चयन हो गए हैं, इस दुनिया में भी नहीं रहे। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए सर्टी, तो आगे के अपडेट के लिए आप बने रहिए। इन सर्टिफिकेट का जो है होना है सत्यापन, तो आगे की अपडेट जो है आने के लिए आप लोगों को दिया जाएगा।